नासा के पर्सेवरेंस रोवर ने मंगल की सतह पर गुरुवार देर रात को सफलतापूर्वक लैंडिंग कर ली है। पर्सेवरेंस रोवर ने जेजेरो नामक एक 820 फुट गहरे क्रेटर पर लैंडिंग की, साथ ही अपनी पहली सेल्फी दुनिया के साथ साझा की। नासा की ये कोशिश लाल ग्रह पर मनुष्य को बसाने की उम्मीदों को लेकर बेहद अहम कदम है। नासा के कई वैज्ञानिकों ने मंगल ग्रह पर उतरने वाले पर्सेवरेंस रोवर की लैंडिंग को लेकर काफी चिंता जताई थी, लेकिन इस मिशन का नेतृत्व कर रही स्वाति मोहन के जेजेरो क्रेटर पर सफलतापूर्वक लैंड करने की पुष्टि करने के बाद उनकी ये चिंता उत्साह में बदल गई। पर्सेवरेंस रोवर के आधिकारिक ट्विटर हैंडल की ओर से एक ट्वीट किया गया। इसमें रोवर के सफल लैंडिंग की पुष्टि की गई और कैप्शन में लिखा touchdown confirmed. लैंडिंग के साथ ही पर्सेवरेंस रोवर ने मंगल ग्रह की पहली तस्वीर सबके साथ साझा की। नासा के पर्सेवरेंस रोवर ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया और लिखा कि हेलो दुनिया, मेरे हमेशा के लिए घर का पहला नजारा। इसके अलावा दूसरे ट्वीट में पीछे का नजारा भी दिखाया है। सफल लैंडिंग के बारे में धरती तक सिग्नल पहुंचने में साढ़े ग्यारह मिनट का समय लगा और ये समाचार मिलते ही तनाव का माहौल खत्म हो गया। यान नियंत्रक स्वाति मोहन ने घोषणा की कि सतह पर पहुंचने की पुष्टि हुई। पर्सेवरेंस रोवर मंगल की सतह पर सुरक्षित तरीके से पहुंच चुका है। पिछले एक सप्ताह में मंगल के लिए ये तीसरी यात्रा है। इससे पहले सऊदी अरब अमीरात और चीन के एक एक यान भी मंगल के पास की कक्षा में प्रवेश कर गए थे। बता दें कि पर्सेवरेंस रोवर को 30 जुलाई 2020 को लॉन्च किया गया था। ये रोवर मंगल ग्रह की सतह पर सूक्ष्मजीवी जीवन की संकेतों की खोज करेगा और साथ ही टूटी हुई चट्टान और धूल के नमूने एकत्र करेगा। इन नमूनों को आने वाले समय में एक और अभियान के जरिए धरती पर वापस लाया जाएगा। जानकारी के अनुसार एक दूसरे अभियान के माध्यम से इन नमूनों को साल 2031 में धरती पर लाया जाएगा। मंगल ग्रह पर पर्सेवरेंस रोवर भूविज्ञान और जलवायु का पता लगाएगा। ये नासा का पांचवां रोवर है। यहाँ ये भी बताते चले कि एक साल की उम्र में भारत से अमेरिका में जा बसी स्वाति ने मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से एरोनॉटिक्स एस्ट्रोनॉटिक्स में पीएचडी की है। वह मंगल से पहले शनि के कैसिनी और चांद के ग्रेल मिशन के लिए काम कर चुकी हैं। स्वाति बताती हैं कि यहाँ इंसान की समझ को विस्तृत करने की कोशिश की जाती है और हमेशा कुछ नया खोजा जाता था। वह कहती हैं कि यहाँ काम करना सम्मान की बात है। इस तरह के माहौल में काम करने से काफी प्रेरणा मिलती है। बचपन में एक टीवी सीरीज का पहला एपिसोड देखते ही ब्रह्मांड के अनजाने कोनों को लेकर स्वाति के मन में उत्सुकता जागने लगी और उनका मन भी ब्रह्मांड को एक्सप्लोर करने का हुआ।
स्वाति बताती हैं कि पहले वह पीडियाट्रिशियन बनना चाहती थी। उन्हें स्पेस में हमेशा दिलचस्पी थी, लेकिन इस क्षेत्र के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी। 16 साल की उम्र में फिजिक्स की एक क्लास ने उनका जीवन बदल दिया। उनके टीचर ने सब कुछ ऐसे समझाया कि उन्होंने इंजीनियरिंग करने का मन बना लिया और फिर स्पेस research से जुड़ने का फैसला कर लिया। Swati Mars 2020 guidance navigation and controls operation lead हैं। उन्होंने मंगल 2020 के एटीट्यूड कंट्रोल सिस्टम को लीड किया है और पूरे मिशन डेवलपमेंट के दौरान वह लीड सिस्टम्स इंजीनियर थी। एटीट्यूड कंट्रोल सिस्टम व्हीकल को समझने के लिए तैयार करता है कि उसे क्या करना है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।